नमस्ते, पिक्चर रिकैप्स हिंदी में आपका स्वागत है। आज मैं एक्षन, एडवेंचर, ग्रामा और साइन्स फिक्षन फिल्म दमोन के बारे में बताऊंगा। बिगाडने वाले आगे सावधान रहें और ध्यान रखें उडान भरता है और अगला कदम इसे कमांड मॉड्यूल से जोरना है। डॉकिंग करने के लिए उन्हें फिर से आटो पाइलट पर निर्भर रहना परता है और शुक्र है कि यह ठीक से हो जाता है। लेकिन इससे पह बहुत ज्यादा हिल रहा है और वह नियंतरन तक नहीं पहुच पा रहा है। अचानक वां गलती से अमोनिया के संपर्क में आ गया और उसे चक्कर आने लगा इसलिए वह अपने हेलमेट की ओर बढ़ा। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। वां की मृत्यू हो वां को आधिकारिक तौर पर मृत घोशित कर दिया गया। जबकि समाचार आउटलेट एक और असफल मिशन को कवर करते हैं किम घर लोटता है और क्योंकि वह एक और विफलता से नहीं निपट सकता है वह स्वयन को हटाने की कोशिश करता है लेकिन हान बायोल उसे समय पर उस समय किम को मून्यंग से एक संदेश मिलता है जिसमें बताया गया है कि हुआंग अभी भी जीवित है जिसे वह जानती है क्योंकि नासा के स्टेशन ने उन रेडियो संदेशों को रोक लिया है जिन्हें हुआंग अपने अंतरिक्ष स्टेशन पर भीजने की कोशिश कर मून्यन किम को आवरित्ती तक पहुचने के लिए कोड भी देता है। इसलिए वह और हानबायोल विद्शाला से कुछ पुराने उपकरन लेने के लिए दौड पड़ते हैं और वांग के SOS संदेश को सुनने का प्रबंधन करते हैं। हानबयोल ने तुरंट इसे रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया। जबकि किम ने हुआंग से उसकी स्थिती पूछी, उसे पताचला कि उसके पास ज्यादा शक्तिया ऑक्सीजन नहीं बची है और उलकापात अभी भी जारी है। किम उसे मदद का रास्ता ढूनने तक लेंडर म रहने के लिए कहता है और उसी समय एक हेलिकॉप्टर दिखाई देता है। पता चला कि हानबयोल ने एक आपात कालीन सेवा को फोन करके कहा कि किम दिल का दौरा पढ़ने से मर रहा है, इसलिए उसे जल्दी से उठाया जाएगा। हेलिकॉप्टर किम को वापस का सा मुख् जबकि हानबयोल यूट्यूब पर हवां का SOS संदेश पोस्ट करता है, जो तुरंत वाइरल हो जाता है। जबकि हवां के पास जो कुछ भी उपलब्ध है, उससे उसके घावों की देखभाल करने की पूरी कोशिश करता है। हानबयोल कौम के माध्यम से उससे बात करके उ दुनिया भर के लोग हवां का समर्थन कर रहे हैं और नासा पर मदद भेजने का दबाफ बना रहे हैं। नासा के उच्छ अधिकारी यह जानना चाहते हैं कि जानकारी किसने लीग की और उन्हें तुरंत मुन्यन पर संदेश हो गया, लेकिन इससे पहले की वे उसके फोन क जाच कर सकें। उन्हें वाइट हाउस से एक कॉल आती हैं। कासा के बहुत सारे काम के बाद वे लैंडर के साथ फिर से संचार प्राप्ट करने में काम्याब रहे। आला कि मंतरी खुश नहीं हैं। उन्होंने कहा कि जनता की नजर में हुआं को पुनरजीवित करने का क्योंकि वे उसे वापस नहीं ला सकते। अचानक उलकापात बत्तर होने लगता है और किम हवां को सुरक्षित स्थान पर ले जाना चाहता है। उसे नहीं पता की कहा। उस समय सन्युक्त राज्य अमेरिका से अच्छी खबर आई। वाइट हाउस ने नासा को हवां की मद निकाल दिया जाता है और अनुशासन समिती के पास भेज दिया जाता है। वे केवल वाइट हाउस के लिए अच्छा दिखने के लिए उसे इस आखिरी मिशन के लिए रुकने की अनुमती दे रहे हैं। मून्यन द्वारा उन्हें चेतावनी देने के बाद कि उन्हें इसे पूरा करने का केवल एक ही प्रयास करना होगा अमेरिकी स्टेशन रास्ते में आ जाता है ताकि वे दक्षिन कोरियाई जहास के साथ डॉक कर सकें वाम ने लैंडर को फिर से लॉंच करने की कोशिश की लेकिन बहुत सारे जटकों के बाद दुरभाग्य से यह पुडान भरने में विफर रहा क्योंकि इसमें परियाख जगह नहीं है और यह सही धंग से संरेखित नहीं है लैंडर जमीन पर गिर जाता है जब तक कि वह फिर से गड़े में नहीं गिर जाता और डॉकिंग पोर्ट नष्ट नहीं हो जाता अमेरिकी स्टेशन ने घोशना की की वेवेग बनाए नहीं रख सकते और अब और खड़े नहीं रह सकते इसलिए मूनियन के पास बचाव अभियान रद करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है हताश किम हवां को लैंडर को आगे बढ़ाने के लिए कुछ विचार देने की कोशिश करता है लेकिन हवां ने हार मान ली है और ऑक्सीजन आपूर्ती सहित सभी प्रनालियों को बंद कर दिया है किम हवांग को अपने पिता की तरह नहीं बनने के लिए कहने की कोशिश करता है, लेकिन हवांग उस क्षण का उप्योग कबूल करने के लिए करता है कि उसने अपने पिता की इच्छा की सच्चाई देखी है. यह पता चला कि उनके पिता को पहले चंद्रमा मिशन से एक महीने पहले पता था कि इंजन में खराबी थी और फिर भी उन्होंने मिशन पर जाने का फैसला किया क्योंकि वह सफलता के भूखे थे। आला कि किम ने उसे टोकते हुए कहा कि उसे पूरी कहानी नहीं पता है। किम ने वांग से अपने पिता को माफ करने के लिए कहा क्योंकि यह उसकी गलती नहीं थी। वांग से वापस आने की बिंती करता है। हर कोई उम्मीद खोने लगा है लेकिन अचानक कंप्यूटर घोशना करता है कि जहाज में आक्सीजन की आपूर्ती फिर से शुरू हो गई है। वे गोदी के बारे में चिन्तित है लेकिन मून्यन को भरोसा है कि वह इसका समाधान धून सकता है। इन नेंतरन कक्ष में वापस जाता है और वैग्यानिकों के साथ मिलकर वे वांग को बाहर जाने और थस्टर्स को मैनिवल रूप से सक्रिय करने के लिए मार्क दर्शन करते हैं। अब जब वह अधिक जगह वालेक शेत्र में है तो इससे उसे कमांड मॉड्यूल को सफलता पूर्वत लॉंच करने की अनुमती मिलती है। इस बीच मोन्यन ने खुद को अपने कार्याले में बंद कर लिया और अमेरिकी स्टेशन पर अंतरिक्ष यात्रियों के साथ संपर्क स्थापित किया। वह उन्हें बताती है कि सरकार की ओर से कोई निर्देश नहीं है। लेकिन वह उन्हें यह याद दिलाते हुए अपील करती है कि वे सभी अलग-अलग देशों से हैं, फिर भी वे सभी अंतरिक्ष यात्री हैं। इसलिए राश्ट्रियता के कारण किसी साथी अंतरिक्ष यात्री की मदद की पुकार को नजरंदाज नहीं किया जाना चाहिए। उसकी कॉल तब बाधित होती है, जब उच्छ अधिकारी अंतह कमरे में गुसते हैं और उसे ले जाते हैं। वांग वापस आकर उसने देखा कि जहास चंद्रमा के उजवल पक्ष तक पहुँच रहा है, लेकिन लैंडिंग असंभव होगी, इसलिए वह एक योजना बनाता है। अन्य अंतरिक्ष यात्रियों से सारी यादें बटोरने के बाद वह ड्रोन को अपने शरीर के चारों और बांध लेता है। अमेरिकी स्टेशन ने घोशना की कि वे बचाव कार्य को अंजाम देने के करीबा रहे हैं। शुक्र है कि ड्रोन अभी भी काम कर रहा है और जागने पर हवान का चेहरा रिकॉर्ड करने में काम्याब रहा है। इसलिए बह संदेश सुनता है और बचाव डल को अपने निर्देशांक भेजने में काम्याब होता है। कुछ ही क्षण बाद अमेरिकी दलद्वारा हवान की देख भाल की गई तस्वीरें हर समाचार आउटलेक तक पहुँच गई और दुनिया भर में हर कोई जश्न मना रहा है। इस सफलता के बाद कसा निदेशक चाहते हैं कि किम अपनी नौकरी पर वापस आ जाएं लेकिन किम इस से इनकार कर देते हैं और अपनी वैदशाला में लोटने के लिए चले जाते हैं। जब हवांग दक्षन कोरिया लोटता है तो मंतरी उत्साह के साथ उसका स्वागत करता है। यह दिखाते हुए कि वह हमेशा उस पर विश्वास करता है। एक महीने बाद यह घोशना की गई की अंतरराश्ट्रिय अंतरिक्ष समिती दक्षिन कोरिया को नौबे देश के रूप में शामिल होने की अनुमती दे रही है। यह भी पता चला है कि मून्यन नासा की पहली महिला निदेशक बन गई हैं जो वाइट हाउस से भीजा गया एक आदेश था। इस बीच वेजशाला में किम को अंतरिक्ष के बारे में जानने के लिए एक शिक्षक और उसकी कक्षा के उतसाहित बच्चे मिल रही हैं। सूट कैसे काम करता है यह सिखाने के लिए कर्मचारियों में से एक को अंतरिक्ष यात्री के रूप में तयार किया जाता है। लेकिन जब वह अपना हेलमेट हटाता है तो किम यह देखकर चौंप जाता है कि यह वांग है। दोनों व्यप्तियों ने एक साथ जो कुछ किय उसके लिए सम्मान में सलामी साजा की इस तरह के और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन चालू करें और चैनल की मदद के लिए एक लाइक छोड़े देखने के लिए धन्यवाद